वल्कम बेक टू माई यूट्यूब सैनल आज मैं आप सब के लिए लाई हूँ टू कलर डिजाइन चलिए ये डिजाइन कैसे बनते हैं आज बना के देखते हैं डिजाइन बनाने से पहले आपसे मेरे एक रिक्विस्ट है अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्रेंट लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर किजिए चलिए बना के देखते हैं कैसे बनते हैं डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले आपको बॉर्डर बनाना होगा उसके बाद आप डिजाइन बनाएं तो देखेए यह डिजाइन के हमारे पहली सलाई है पहली सलाई हम क्या करेंगे देखेए वन टू त्री यह फोर फोर फंदा मैंने सीधा भी ना आप देखेए इसमें में दुस्रे कलर लगांगी तो इसे एक फंदे को तीन फंदे बनाएंगे तो कि वन अब इसी फंदे को उपर से डबल खुमा के ऐसी इसी में से दुबारा निकालेंगे थोड़ा लूज रखेंगे ताकि ये टाइट न हो जाए तो एक में से हमने तीन बनाया अब देखिए इस में से भी हम तीन बनाएं से 6 फंदा बनाएं बर देखिये अब फिर से हमारे क्या करना है ग्रीन कलर से बीस में one two three इो फोर फंदा फिर से हमने सीधा बीना है अब देखिये फिर से हमने एक फंदे मेंसे तीन फंदे बनाएंगे तो कैसे बनाथ हर तो एक धागां थाम सघ्म्रैब तक दो सड़ाय थोड़ा रखे तो इसको छोड़ेंगे लिए उप्र के लात फंदा निकाल गए देखिए तो हमारे टोटेल से फंदा बनेगे इसका तिन इसका तिन छे फंदा हो गया अब देखिए यह वान टू त्री यह फोर फंदा सीधा अब फिर से देखिए वन धागा का इसे उपर से लेपटा अब इसी में से दुबारा निकाल लेंगे तो यह हो गया थ्री फंदा हो गया अब इस में से भी थ्री फंदा निकालना है तो देखिए वन यह हो गया टू भी पिछे से लिया त्री अब देखिए लास्ट में हमारे 4 फंदा, हमने शुरुवात में भी 4 फंदा लिया, लाक्ष में भी हमारे 4 फंदा रहा गया, दिखिए, इस सीधा फंदा 4 हो गया, आपको जितनी फंदा लेना है, इसे ही सबसे लेना है, 4 बिनना है, और 2 फंदे को 6 फंदा बनाना है, तो 1 में से 3 और 1 में से 3 ऐसे करके , अपने निकलना फिर बीच में 4 फंद सीधा बिनना, फिर एक में से OTHER 3 पिर एक में सेदीं तो टोटल हमारे 6 फंद बन जाएगा, तो इस इतरा आपके पास जितने फंदे होंगे प्रेंट इस इतरा आपने लेना हैं, तो हमारे पहले से कम्थी हो गया आप देखिए रोर नामबर 2, आप 2 रो पर एकमना निकाला, अब इसमे से भी 3 था ़िसको भी हम सिलिप करना है इसको भी थो भी नहीं हो इसको 4 फंदा फिर से उल्टा बीनना है तो यह जो हमारे फंदा है इसको साथ साथ लेके चलेंगे तो देखिए 1 2 3 4 फंदा उल्टा अब यह जो हमारे 6 फंदा है यह 6 फंदे को हम स्लिप कर देंगे तो देखिए इसी दा अब इसको भी हम 4 फंदे को उल्टा बीन लूँगी यह 1 2 3 यह 4 4 फंदा बीना अब यह जो हमने 1 में से 3 फंदा निकाला इसको स्लिप किया फिर 1 में से 3 निकाला इसको भी हम स्लिप किया अब यह 4 फंदा हमारे है तो तो इसको ग्रीन कला से बीनना है यह देखिए 1 2 3 4 देखिए हमने 4 फंदा बीन लिया आप देखिए हमारे 2 सिलाय कम्प्लेट हो गया अब रो नमबर ठाड पर हो अब ठाड रो पर देखिए क्या खरना है वन टू टू फंदा सीधा बीना अब देखिए यह जो हमारे एक में से 3 फंदा निकाला तो सिलाय आगे से हम घुचाएंगे हागे की साइटी देखिए इह देखिए यह 3 फंदा में ले लिया आब ये two फंदी को हम ऐसे स्लीप कर देंगे अब पीछे से में जो कर देखिए अैसे स्लाइमे उठा लेंगे कि यह देखिए यह टू फंदे को इसी उठा लिए अब इसको इससाइट कर देंगे अब इसको आगे से सब पकरेंगे अब देखिए है इसको सीधा बिन दिया अब यह जो हमारे ग्रीन कलर की दो है यह दो को ऐसे सीधे बिना है वन यह टू फंद में अब देखिए यह इस फंदे को इदर लाना है और यह टू फंदे को बीच में लाना है अब क्या करने हमने पीछे की साइड से इसको फंदे को ऐसे पकरना है अब ये स्लीप के आपनदे को आगे से उठा लेंगे दिखिए अब इसको ऐसे गुमा के यह बीच में आगे हमारे अब एसलाय में ले लिया अब इसको बीण देंगे सीधे बिन्ना है देखिये 1, यह 2 बीच में हमारे 4 फंद आ गया अभाज यह जो फंद आ है इसको आगे से खुषाकर इसको बिन दिया अभाज जो 1, 2 2 फंद है इसके बीच में आयेगा और यह 3 फंद इघर आयेगा तो देखिये पहले क्या करना है इसको पीछे से हम उठा लेंगे देखिए अब इसको ऐसे घुमा देंगे अब इसको यह सलाह में ले लिया इसको सीधा बीना अब इसको पीछे से ग्रीन कलर को पहले उठाया अब इसको छोड़ दिया अभी इसको दुबारा इसमें डाल लिया देखिए बीच में हमारे फोर पंद आ गया अब इसको ऐसी सामने से सिसलाइक उसाएंगे और यह इसको बीन दिया देखिए अब फिर से होगी करना है अब को पास जितनी पंदे रहेंगे प्रें सारे पंदे को अपने ऐसे ही करना है देखिए अब इसको आगे से सिसलाइक उसाएंगे फिर इसको बीन दिया अब टूफंद ग्रीन अब यह टूफंद ग्रीन को इधर बीच में लाएंगे पहले ग्रीन को पकड़ा और इसको इसे थोड़ा इसमें ले लिया देखिए अब इसको पिंक कलर से बीन दिया अब टूफंद सीधा हो गया अब देखिए जो फंद जैसे है वैसे ही बिनना है ग्रीन को ग्रीन से बिनना है और पिंक को पिंक से बिनना है देखिए यह हमारे एक फंदा ग्रीन पिंक है तो इसको पिंक से बिनना है देखिए ग्रीन कलर से फोर फंदा है तो इसको ग्रीन कलर से बिननेंगे फोर फंदा ग्रीन टू फंदा पिंक फोर फंदा ग्रीन जो जैसा फंदा है वैसे सेम बना के कंप्लीट करना है तो दिखिए हमारे फोर सिलाइ कंप्लीट हो गया अभी जैसे हमने शुरुबात में किया सा तो हमने शुरुबात में फोर फंदा ग्रीन भीना था अब हमने टू फंदा ग्रीन भीना है तो अब जिसमें ये जो आया है pink color की अब इसी में हमारे फंदा double हो जाएगा तो देखिए two फंदा सीधा बिना अब एक फंदा हमारे pink आ गया तो अब इसमें देखिए एक फंद में से तीन फंद निका लेंगे तो वन अब ऐसे धागे को घुमा के फिर से हम एक निका लेंगे तो देखिए एक में से तीन फंद बन गया अब देखिए बीच में ग्रीन कलर से हमारे फोर फंद बिनना है वन तू त्री ये फोर फोर फंधा ग्रीन, आब देखिये, एक मैसेश में तीन फंधा बनाना, एक, इस दीखिये हमारे, इसमें त्री फंधा निकल गये, आप इसमें से भी थ्री फंधा निकालेंगे, देखिये, त्री फंदा इसमें से भी निकाला अब फिर से 1, 2, 3, 4 फंदा ग्रीन अब फिर से इसमें 1, 2, 3 फंदा हो गया मेरे पिंक विसमें भी 3 फंदा पिंक बनाएंगे 4 फंदा ग्रीन 1, 2, 3, 4 फंदा ग्रीन एक में से 3 बनाएंगे अब यह लास्ट का हमारे 1, 2 फंदा पहले हमारे 4 फंदा था अब हमारे 2 फंदा हो गया देखिए अब इसको दुबारा जैसे हमने पहले से ला में बनाया वैसे ही सेम टू सेम बनेगा तो अब यह ग्रीन कलर से बीना हुआ इसको बीनना है अब यह जो है बनाया हो फंदा एक में से 3 बनाया उसको स्लीप करना है अब यह ग्रीन के फिर से बीनना है फोर फंदा उल्टा बीना अब यह जो है फंदा इसको स्लीप करना है 6 पंदा है हमारे तो यह सारे फंदे को हम स्लीप कर लेंगे देखिए अब यह धागा को भी साथ साथ लेके चलेंगे किकी अब इससे बनेगा तो अब फिर से 1, 2, 3, 4 पंदा बीना देखिए यह जो 6 पंदा हमारे है तो इस 6 पंदे को निकाल लिया स्लीप किया अब धागा को इससे साथ लेके चलेंगे यह वाले तो देखिए 1, 2, 3, 4 पंदा बीना वे 3 पंदा हमारे स्लीप किया हुआ तो इसको स्लीप कर दिया अब देखिए एक ग्रीन का दो फंदा था तो दोनों उल्टा बीना अब यह देखिए हमारे इसको पहले हमने किया था इसको अब इसको क्या करना यह से पीछे से हमने धागे को पकड़ाएंगे यह दो फंदे को पकड़ा अब इसको छोड़ देंगे अब इसको इस में ले लिया एब इसको दिखिए चार पंद हमारे जो शुरुवात में था यह दभी इधर दिखिए अब ग्रीन कलर के हमारे उन टू टू थी फोर पंद बन गया अब यह पींक कामने 140 जो बनाए था आप तीन को एक करना है तो तीन फंदे को एक कर दिया अब फिर से देखिए अब आगे से इसको लाना है अब ये दो फंदे को बीच में लाना है तो देखिए आगे से अमने धागे को पकड़ा अब ये दो फंदा इसमें ले लिया अब ये देखिए ये दुबारा लेफ्ट में ले लिया अब इसको पिंक कलार से बिन दिया अब फिर से देखिए टू फंदा वन टू फंदा ग्रीन अब ये ग्रीन फंदा को इसे लिया विच में ये दिखिए वन टू फंदा ग्रीन वन पिंक अब दिखिए ये टू फंदे को पहले पकड़ा पिंक को अब इसको स्लीप किया वे टू फंदे बीच में आ गया देखिए ऐसे ही करना है अपने जितनी फंदे होंगे आपके पास आपने ऐसे ही बिनना है देखिए अब ये बीच में हमारे ग्रीन फंदा आया तो इसको ग्रीन कलर से बिनूंगी अब ये टू फंदा फिर से बीच में लाना है तो अब देखिए इसको आगे से लेना है अब पेचे से इसको खीचा देखिए इसको प्के से बीना है इसको आगे से पकड़ा है इसको आगे से पकड़ा है ये दिखिए यह हमारे लास्ट सिलाई है जो फंदा जैसे है उसको बैसे ही बिनना है जैसे हमने फोर सिलाई में किया था यह हमारे आठमी सिलाई है तो आठमी सिलाई में जो फंदा जैसे दिखे आपको बैसे ही बिनना है जो ग्रीन है उसको ग्रीन से बिनना है और जो पिंक है उसको पिंक से ही बिनना है देखिए तो देखिए हमारे जो फंदा जैसा था हमने अब ऐसे ही बिनना है तो देखिए आर्ट सिले में हमारे डिजाइन बन गया देखिए अवे ऐसे ही repeat करना है तो आप भी देखिए हमारे 4 फंदा green से बीना फिर इसमें 1 फंद में 3 करना इसमें भी एक फंदे में 3 करना आप ऐसे ही जितने आपको ऐसे pink कलर की देखेंगे तो उसमें आपने 1 फंदे को 3 बीना है इसमें 6 बिना है इसमें भी 6 बनाना है और यह ऐसे ही रहेगा 4 फंदा ग्रीनी बिना है देखिए कितने सुन्दर बन के तयार हो गई मेरी डिजाइन अगर आपको डाउट है तो एक सलाय में और बना के दिखाती हूँ यह देखिए जो हमने शुरुबात में हमने जैसा बिना अब देखिए इसको एक दो थीन फंदा होगे देखिए फिर सी इसको भी एक यह दो यह तीन फंदा दिखिए जैसा हमने शुरुबात में वीना था वैसा ही है अब यह 4 फंदा हमारे ग्रीन है ऐसे ही आपने बिन्ना है देखिए डिजाइन अच्छी लगी तो लाइक शेर और कमेंट करके जुरूर बताईए कैसे बनी है थैंक यू